राजस्थान में लोकसभा चुनाव की बारह सीटों में हुई वोटिंग में जो प्रतिशत कम हुआ है उससे दोनों ही पार्टियां चिंतित हैं, लेकिन Congress थोड़ा खुश भी दिख रही है क्योंकि उन्हें लग रहा है कि जिस तरीके से बम्पर वोटिंग से फायदा भाजपा को होता है वो नहीं होगा। Congress का जो कार्यकर्ता है वो घर से वोट डालने के लिए निकला है। हमारे साथ नेता प्रतिपक्ष Tikaram Jully हैं बातचीत करने के लिए। टीकाराम जी, क्यों खुश है Congress, जबकि वोटिंग अगर ज़्यादा नहीं हुई है तो इसका एक पॉइंट ये भी है कि Congress का कार्यकर्ता भी उतना ज़्यादा आशावादी नहीं रहा है।
नहीं, हम खुश इसलिए हैं कि हमारा जो वोट है वो तो डला है। हमारे जो बूथ हैं, हमारा जो कार्यकर्ता था उस पर लगातार वो जब तक छः नहीं बजे तब तक कार्यकर्ता मजबूती से लगे रहे। लेकिन BJP के कार्यकर्ताओं के अंदर कहीं ना कहीं निराशा का भाव था और एक वो वोट बैंक जो पिछले कुछ समय से BJP के साथ नया जुड़ा था, जिन्होंने आगे बढ़ के BJP की मदद की थी, सहयोग किया था, लेकिन मिला कुछ नहीं। जो समाज के बारे में, देश के बारे में कुछ उम्मीदें जिन्होंने लगाई थी, कुछ अच्छा जिन्होंने देखा था, उनको ये नज़र आया कि यार ये मोदी जी भी जो है ना लगातार जिस प्रकार की बातें कर रहे हैं वो सिर्फ बातें बातें हैं, धरातल पे कुछ नहीं है। और यूं करके जो मेरी अपनी सोच है, मुझे ये लगा कि उन लोगों ने फिर मदद BJP की नहीं की। वो
लेकिन जो आप कह रहे हैं ये ठीक बात, भाजपा भी यही कह रही है कि हमारा वोट बैंक मजबूत है, Congress के कार्यकर्ता घरों से नहीं निकले इस बार।
नहीं, वो कह सकते हैं, मैं तो फील्ड का आदमी, मैंने फील्ड में देखा है कि जिस प्रकार से हमारे कार्यकर्ता, हमारे लोग मजबूती के साथ लगे हुए थे और एक एक वोटर को निकालने का काम किया है। और मैं समझता हूं अगर हमारा खुद का वोट अगर कहीं नहीं डला तो वो यही था कि वो गांव में ही नहीं था, कहीं बाहर मजदूरी पे या ड्राइवर या इस प्रकार के मान लो कहीं बाहर ही होगा या शादी ब्याह भी चल रहे थे। लेकिन बाकी जितना वोटर वो आया है, बूथ पे आया है और उसने अपना वोट कास्ट किया है।
वोटिंग परसेंटेज कम होने से क्या लगता है कितनी सीटों की संभावना Congress देख रही है?
देखिए, मैंने पहले दिन एक बात कही थी, उस समय तो हो सकता है आप लोगों को नहीं जमी होगी वो बात कि BJP से ज़्यादा सीटें हम लोग जीतेंगे।
तेरह सीटें आप जीत रहे हैं, पच्चीस का पच्चीस से ज्यादा तो तेरह ही हुई ना।
बीस तेरह जीते, पंद्रह जीते, सत्रह जीते, उनसे ज़्यादा मिनिमम तो तेरह है ही, तेरह से ज़्यादा भी हम जीतेंगे।
हम्म हम्म
इंडिया गठबंधन हमारा, जिसमें तीन हमारे गठबंधन के लोग हैं, बाकी हमारे Congress के लोग हैं।
लेकिन भाजपा कह रही है कि टुकड़ों में बटी Congress कैसे ये दावा कर रही है?
कहाँ बटी है टुकड़ों में? कहीं भी नहीं बटी है। BJP बट रही है, BJP बट रही है। एक पूरी जो स्थिति यहाँ की आप प्रदेश की देखेंगे तो राजेंद्र राठौड़ जी सिर्फ चूरू में ही नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री जी को अभी कोई जो है ज़्यादा सीरियसली ले नहीं रहा है।
सत्तर से ज्यादा दौरे किए हैं उन्होंने।
हाँ, दौरे किए, दौरों में तो कमी नहीं है, लेकिन भीड़ कितनी आई। खुद भरतपुर में सीटें खाली पड़ी हैं और भगवान की कसम दिला दिला के मुख्यमंत्री जी की सभा में बैठाया जा रहा है लोगों को, तो इससे आप क्या कह सकते हैं? मुख्यमंत्री जी को अभी कोई काम करने का इतना पूरा जो तीन महीने जो मिले, उन्होंने कोई अपनी कोई छाप उन्होंने छोड़ी नहीं, कोई ऐसे निर्णय लिए नहीं। लगातार मुख्यमंत्री जी कोई बात कहें, उन्होंने कहा कि मैं गहलोत जी की कोई योजना बंद नहीं करूंगा। उन्होंने ओपीएस पे कोई क्लियर जवाब नहीं दिया कि इसको बंद करेंगे या शुरू रखेंगे। चिरंजीवी उन्होंने बंद की,
ओपीएस तो Congress के घोषणा पत्र में नहीं है इस बार,
Congress के भी नहीं हो, लेकिन राजस्थान में हमने लागू की है, उसका लाभ मिलना शुरू हो गया है। बात ये नहीं है
लेकिन भजनलाल शर्मा कह रहे हैं कि पेपर लीक पे तो हम एक्शन ले रहे हैं लगातार।
क्या बात पेपर लीक की भी नहीं है, बात सारे मुद्दे हैं ना। आपने चिरंजीवी बंद कैसे पच्चीस नहीं, मैं बात करूंगा नहीं, मुद्दा है पेपर लीक बड़ा मुद्दा है, हमारे घोषणा पत्र में भी पेपर लीक का मुद्दा है।
आप इन मुद्दों इन मुद्दों को मुद्दा नहीं मानते।
और मैं ये कहना चाहूंगा, पेपर लीक पे भी जिस प्रकार को गुमराह करने का काम BJP के लोगों ने किया है, आज देश के अंदर पेपर लीक हुए हैं, भारत सरकार के हुए हैं, न्याय पर, कोर्ट पर के भी हुए हैं, दिल्ली में भी हुए हैं, यूपी में भी हुए हैं, हरियाणा में भी हुए हैं, एमपी में भी हुए हैं, सब जगह हुए हैं। भारत सरकार ने कानून अब बनाया है और वो कानून दस साल तक की सजा, दस लाख तक का जुर्माना, ये भारत सरकार का कानून है। राजस्थान सरकार का जो कानून है जो हम लोगों ने बनाया, दस साल से लेकर आजीवन कारावास, दस लाख से लेकर दस करोड़ तक का जुर्माना।
दूसरे चरण के लिए टीकाराम जी क्या चाहते हैं, वोटिंग कम हो,
नहीं, मैं तो चाहता हूं पूरा मतदान हो। जो लोग गुस्से नहीं, जो लोग गुस्से की वजह से वोट ही नहीं डालने गए, काफी लोग ऐसे हैं जो BJP के से नाराज हो गए, लेकिन उन्होंने Congress में नहीं डाला, उन्होंने कहा हम तो वोट ही नहीं डालेंगे।
फिर लाभ कैसे होगा आपको?
उनसे मैं कहना चाहूंगा वो वोट डालें। Congress आपकी पार्टी है, Congress ने इस देश को बनाने का काम किया है, Congress ऐसे ऐसे कानून लेके आई है। आज RTE, RTI, right to food, right, MNREGA, ये ये कानून Congress ने दिए हैं, सबको लिए दिए हैं।
दूसरे चरण में कितनी सीटों की उम्मीद?
मैं कह रहा हूं टोटल मिला के आपको बता दिया मैंने। दूसरे चरण पहले में भी हमारा काफी जो आप मेजोरिटी देखेंगे ना, तो बारह की बारह में Congress का जो प्रदर्शन है, जबरदस्त प्रदर्शन है। इसका तो आपको रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन जो बची हुई तेरह सीटें हैं वहां पे भी किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। इनके जो केंद्रीय मंत्री हैं, जो जितने भी बड़े नेता हैं, उनको तो मैं समझता हूं जनता ने तय कर लिया है वापिस जाना है, उनकी सबकी हालत खराब है।
भूपेंद्र यादव चुनाव हार रहे हैं,
हंड्रेड परसेंट भूपेंद्र यादव जी भी आ रहे हैं, कैलाश चौधरी जी भी आ रहे हैं, बिरला जी भी आ रहे हैं, आप जो जो केंद्र के मंत्री हैं, बीकानेर भी हंड्रेड परसेंट आ रहे हैं।
बीकानेर पच्चीस की पच्चीस सीटें जीत रही है
पच्चीस के पच्चीस जीतेंगे, नहीं तो कोई कमी रहेगी तो एक दो कम रह सकती है।
टीकाराम जी अच्छे वक्ता हैं, सदन में बड़ा अच्छा बोलते हैं और चुनाव में काफ़ी सक्रिय रहे हैं, लेकिन अलवर सीट पे थोड़ा ज़्यादा फोकस है, इनका क्षेत्र है। खैर, लेकिन दावा कर रही है Congress की, हालांकि अशोक गहलोत कहते हैं चौंकाने वाले, लेकिन टीकाराम जी कह रहे हैं कि भाजपा से ज़्यादा, यानी एक सीट ज़्यादा भी माने तो तेरह सीट का दावा है, लेकिन Congress को ये उम्मीद है कि जो अगला चरण है उसमें वोटिंग प्रतिशत और इजाफा होगा, बढ़ेगा और जो नाराज वोटर है वो भी घर से निकलेगा। कैमरामैन निर्मल के साथ सुशांत पारिक, एनडीटीवी।